शुराभासकर सुदरूप से भारत तेरे टुकरे हुँए इंसा अला, इंसा अला की बात करने वाली शुराभासकर जिसको दस दिन पहले ट्वीट करती है कि मेरे बहाई बहुत सुंदर, बहुत अच्छे जल्दी से साधी कर लो किसी लड़की को देखकर और सुराभासकर उसी से साधी कर लेती है लेकिस सुराभासकर को भी कठनाईयों का सामना करना पड़ेगा मैं आपके चैनल के माध्यम से सुराभासकर को अंटिमेटम देना चाहता हूँ इसलिए क्योंकि उस कौम में उन्होंने साधी किया जो कौम अपने बहन से ही साधी कर लेता है उसके बाद तलाक तलाक करके कईक मर्दों के साथ रात बिताने पड़ती है अगर सुराभासकर हजारों मर्दों के साथ रात बिताना चाहें तो उनको साधिर मुबार्ख हो अगर वो वाके में एक नारी सक्ति है वाके में आपने एक ससक्त साली महला है तो उसको साधी करनी ही नहीं चाहिए थी लेकिन चलिए स्वागत है साधी की कम से कम सनातन से एक बोज कम हो गया अच्छा आपको लगता है कि अब सुरा को हलाला के लिए तयार होना चाहिए सुरा को क्योंकि अभी राकी सामंत ने यह साधी की और तीसरे दिन रोना शुरू कर दिया कि इसका आफेर किसी दूसरे से है और उसने कर दिया मंए और उजह किनारे मैं की और रहे हैं अस्लाम में जो एक कुरिती है बहुती कष्टकारी कुरिती है उन माँ से पूछिए वो बहन से पूछिए वो नारी से पूछिए वो नारी वो माँ वो बहन जब 1000 लोगों के साथ विस्तर उसको बिताना पड़ेगा, कितना कश्टकारी है, जिसको अपनी भाई मानता हो, उसके साथ सारिनिक संबनाना पड़े, जिसको अपना पिता मानती हो, उसके साथ विस्तर गरम करना पड़ता हो, जिसको अपना धार्म गुरु मानती हो, उसके सा आप विस्तर साजा करना पड़ता हो उसस संस्कृती में ऐसे संस्कृती बहार में चला जाए